Hey guys, welcome to GK study 24। आशा करता हूँ गाइस आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री के मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर Buddhism से रिलेटेड। तो दोस्तों बौद्ध की हम संगीतियाँ डिस्कस करेंगे। दोस्तों जैसा कि एग्जामों का लेवल बढ़ रहा है तो दोस्तों आजकल बौद्ध की प्रमुख संगीतियाँ पूछी जाती हैं कि वह किस स्थान पर हुई और किस राजा के कार्यकाल में हुई और दोस्तों उनका अध्यक्ष कौन था। तो दोस्तों हम डिस्कस करेंगे इस सेशन को। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन मिले और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए। तो दोस्तों चलते हैं आज के सेशन पे। तो दोस्तों हम डिस्कस करेंगे बौद्ध संगीतियाँ। तो दोस्तों यह मैं आपको ट्रिक और कॉन्सेप्ट के द्वारा बताने वाला हूँ। दोस्तों हम इसके डिस्कस करेंगे बौद्ध संगीतियाँ जो कि 1, 2, 3 और 4 हैं। दोस्तों यह किस वर्ष में हुई, किस स्थान पर हुई और इनका अध्यक्ष कौन था और गाइस इनका कि यह किस राजा के कार्यकाल में हुई। तो दोस्तों हम डिस्कस करते हैं आज का सेशन। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैं आपको यह ट्रिक के थ्रू और कॉन्सेप्ट के द्वारा बता रहा हूं। तो दोस्तों इस स्थान को याद रखने के लिए आपको एक बात याद रखनी होगी। तो दोस्तों आपने देखा ही होगा कि पीके पिक्चर में रणवीर कपूर था, जो कि दोस्तों रणवीर कपूर था पीके पिक्चर में। तो दोस्तों आप इस स्थान को याद रखिएगा, रणवीर कपूर था ना गाइस पीके पिक्चर में। तो आपको ये याद रखना होगा कि आर से हो जाएगा राजगृह और वी से हो जाएगा वैशाली और पी से हो जाएगा पाटलिपुत्र। तो दोस्तों आपको चारों संगीतियों के स्थान याद होंगे कि रणवीर सिंह पीके पिक्चर में आर का मतलब राजगृह, वी का मतलब वैशाली और पी का मतलब पाटलिपुत्र और के का मतलब कुंडलवन जो कि कश्मीर में है। दोस्तों इसी प्रकार से मैं आपको अध्यक्ष भी याद करवाऊंगा। तो दोस्तों आपने यह तो सुना ही होगा कि MSME। दोस्तों आप अगर करंट अफेयर को स्टडी करते हैं तो आपको ये तो पता ही होगा कि MSME word current affair में आता ही रहता है। तो दोस्तों MSME की जगह आपको MSMV याद रखना है। दोस्तों क्या रखना है याद, MSMV। दोस्तों यह हम कॉन्सेप्ट यूज करेंगे अध्यक्ष के लिए। तो दोस्तों महाकश्यप हो जाएगा M से और S से हो जाएगा सभा नकवी, सभाकामी और फिर M से हो जाएगा मोगलीपुत्र, मोगली तिशक और दोस्तों V से हो जाएगा वसुमित्र। दोस्तों आपको मेरी बात बिल्कुल से समझ में आ रही होगी। तो दोस्तों अब दोस्तों हम देखते हैं कि राजाओं को कैसे याद करेंगे। दोस्तों मैं आपको रिवीजन करवा दूंगा लास्ट में, तो आप टेंशन मत कीजिए। दोस्तों अजातशत्रु, कालाशोक और अशोक और कनिष्क। दोस्तों इनको याद रखने के लिए हमारी ट्रिक है AK AK। दोस्तों ये आपके माइंड में बिल्कुल से याद रहेंगी। दोस्तों ऐसे हो जाएगा अजातशत्रु और कालाशोक हो जाएगा कैसे, और अशोक हो जाएगा फिर ऐसे, और कनिष्क हो जाएगा कैसे। तो दोस्तों मैं आपको दोबारा से एक बार रिवीजन करवा देता हूँ। दोस्तों पहली बौद्ध संगीति है राजगीर, जो कि दोस्तों इसको याद रखेंगे हम स्थानों को RVPK से। दोस्तों फर्स्ट में हो जाएगा राजगीर, सेकंड बौद्ध संगीति में हो जाएगा वैशाली, और थर्ड में हो जाएगा पाटलिपुत्र जो कि P से हो जाएगा, और फोर्थ में हो जाएगा कुंडलवन जो कि K से हो जाएगा। और दोस्तों अध्यक्षों को याद रखने के लिए हमें याद रखना होगा कि जैसे कि MSME होती है तो दोस्तों हमें MSMV, दोस्तों लास्ट में V को याद रखना है। तो दोस्तों आप इसको याद रख सकते हैं कि M से हो जाएगा पहली बौद्ध संगति में महाकश्यप, और दूसरी बौद्ध संगति में अध्यक्ष हो जाएगा S से सभाकामी, और तीसरी बौद्ध संगति में हो जाएगा मोगली पुत्र M से, और दोस्तों चौथी बौद्ध संगति में V से हो जाएगा वसुमित्र, और दोस्तों अगर उपाध्यक्ष पूछा जाए तो वो हो जाएगा अश्वघोष। और दोस्तों ऐसे ही आपको राजाओं का कार्यकाल भी याद रखना होगा कि कौन सी बौद्ध संगति किस राजा के कार्यकाल में हुई थी। तो दोस्तों इसके लिए ट्रिक है AK AK। दोस्तों ऐसे हो जाएगा पहली बौद्ध संगति में अजातशत्रु, और दूसरी बौद्ध संगति में हो जाएगा कैसे कालाशोक, और तीसरी बौद्ध संगति में हो जाएगा ऐसे अशोक, और चौथी बौद्ध संगति में हो जाएगा अश्वघोष। दोस्तों मैं आशा करता हूँ को आपको हमारी ट्रिक और कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आएंगे। तो दोस्तों आपको स्थान याद रखने के लिए याद रखना होगा RVPK। क्या गाइस? RVPK। दोस्तों राजगीर, वैशाली, पाटलिपुत्र और कनिष्क, दोस्तों ये हो जाएंगे स्थान के लिए। और दोस्तों आपको अध्यक्ष के लिए याद रखना होगा MSMV। तो दोस्तों ये हो जाएंगे अध्यक्षों के लिए। दोस्तों इसी प्रकार से आपके राजाओं को कार्यकाल भी याद रखना होगा, तो उसके लिए हो जाएगा AK AK। दोस्तों इतनी सारी चीज़ें याद रखने के लिए आपको हमारी ट्रिक बहुत ज़्यादा काम करेगी। तो दोस्तों आप इन चीज़ को माइंड में रखिए। दोस्तों ये आसानी से याद होने वाली चीज़ें हैं। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक कीजिए। तो दोस्तों thanks for watching. जय हिंद।